हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम बनाने वाले हैं एक ऐसी रेसिपी जो बिल्कुल नहीं है और आप इसे बनाएंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और अगर इसे बच्चों को बना कर देंगे तो बच्चों की फरमाइश यही रहेगी कि हमें रोज़ यही चाहिए। बच्चों की लंच बॉक्स के लिए बहुत ही आसान सा ये रेसिपी है। आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। अगर आप बच्चों को लंच में देना चाहते हैं तो कुछ प्रिपरेशन आप पहले करके रख सकते हैं और बच्चों को लंच में भी दे, दे सकते हैं। तो चलिए इस टेस्टी सी रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पे सोया बड़ी, जिसे हम सोया चंक्स भी कहते हैं। एक कप है ये और इसे मैंने नमक डाल करके अच्छे से उबाल लिया है। ये पूरे तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। तो मैंने पहले ही इसे उबाल लिया है और अब हम इसे चॉपर में डाल करके चॉप कर लेंगे। थोड़ा सा मोटा मोटा हमें इसका चंक्स जो है वो रखना है। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप ग्राइंडिंग जार में इसे ग्राइंड कर लीजिएगा। बस थोड़ा सा ज़्यादा मोटा चंक्स इसमें रहना चाहिए, ज़्यादा बारीक नहीं चाहिए। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और इसका टेक्सचर भी आप देख सकते हैं, ज़्यादा बारीक नहीं है। जिन लोगों को सोयाबीन का टेस्ट पसंद नहीं आता है, पकने के बाद वो सोच भी नहीं पाएंगे कि इसमें सोयाबीन का स्टफिंग है। तो चलिए सबसे पहले हम स्टफिंग को तैयार कर लेते हैं। तो मैंने एक कढ़ाई लिया है, दो तीन चम्मच हम इसे में तेल डाल देंगे। तेल गरम हो जाएगा तो दो तीन लहसुन की कलियां को मैंने बारीक काट लिया है। इसे दस सेकेंड के लिए बस हम सौटे कर लेंगे। थोड़ा फ्ले तेल में इसकी फ्लेवर आ जाए तो अच्छा लगता है। तो अब हम इसमें डाल देंगे डायरेक्ट सोया बड़ियों को, जिसका हमने कीमा बना करके रखा हुआ है। आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो आपको फील आएगा कि आप वेज नहीं नॉन वेज का नाश्ता खा रहे हैं। तो एक मिनट के लिए हमने इसे तेल में पका लिया है, बस एक मिनट से ज़्यादा नहीं पकाना है। अभी इसमें हम डालेंगे कुछ चीज़ें। फ्लेम को रखा है मीडियम टू लो। सबसे पहले डाल देंगे नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक थोड़ा ध्यान से डालिएगा क्योंकि आगे इसमें सॉसेस भी पड़ने वाले हैं। कूटी हुई काली मिर्च डाल देंगे हाफ टी स्पून और एक चौथाई चम्मच हमने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम ही लिया है लाल मिर्ची का पाउडर। इसमें ज़्यादा लाल मिर्ची नहीं जाता है, वरना अच्छा नहीं लगेगा अगर ये तीखा बन गया तो। फ्लेम को मीडियम टू लो पर हम इसे पकाएंगे। और अब हम डाल देंगे कुछ सब्जियां। एक मुट्ठी के करीब पत्ता पत्ता गोभी लिया है और आधी प्याज को मैंने लच्छों में काट लिया है, आधा टमाटर को मैंने बीज निकाल करके काट लिया है और आधा से भी आधा शिमला मिर्च को भी काट लिया है। इन सभी चीज़ों को मैंने लच्छे में काटा है। दो टीस्पून हम सोया सॉस डाल देंगे। आप सोच रहे होंगे कि मैंने पहले सब्जियों को नहीं पकाया है और सोयाबीन को पहले डाला है, बाद में सब्जियाँ डाला है, तो कोई बात नहीं है। जब ये सभी चीज़ें एक साथ पकेंगी तो सोयाबीन का टेस्ट जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो चिल्ली सॉस डाल देंगे एक टीस्पून और टमाटो केचप भी डाल देंगे एक टीस्पून। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हम इसे स्लो फ्लेम पे 10 से 12 मिनट के लिए पकाएंगे, क्योंकि इसे जो सब्जी में पानी छोड़ेगा ना उसी में अच्छे से ये पक जाएगा और सोयाबीन में भी सारा फ्लेवर जो है वो चला जाएगा। तो इसे हम 10 से 12 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे पकाते हैं। बीच-बीच में हम चेक करते रहेंगे और बीच-बीच में इसे हम चलाते रहेंगे। तो 10 से 12 मिनट हो चुका है और अब सब्जियों को हम चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं सभी सब्जियां जो है अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं। अगर आप इसमें से कुछ सब्जियां कम करना चाहें या कुछ और डालना चाहें तो इसमें डाल सकते हैं। इसके अंदर जो सब्जियां गई हैं बच्चों को बिल्कुल भी पकड़ नहीं आता है कि इसमें क्या-क्या सब्जियां हैं। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है ये स्टफिंग। तो अब मैंने फ्लेम को बंद कर दिया है और इसे हम फैला करके पंखे के नीचे रख देंगे ताकि जल्दी से जल्दी ये ठंडा हो जाए, तब हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो इसे करते हैं ठंडा, देख लेते हैं नेक्स्ट प्रोसेस को। यहाँ पे मैंने कुछ ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। ब्रेड के स्लाइसेस आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जितना आपको बनाना है उतना। और इसके किनारों को हम कट कर लेंगे, हमें किनारे इसके नहीं चाहिए तो सभी ब्रेड के हम किनारों को कट कर लेंगे। तो तब तक अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो channel को subscribe कर दीजिए, बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो जैसा कि आपने देखा कि मैंने बेलन की मदद से इसे फ्लैट कर लिया है, बेल के थोड़ा सा हाथों से प्रेस करते हुए इसे बेलेंगे तो ये ऐसा चपटा सा हो जाएगा। यहाँ पे मैंने ले लिया है मेयोनीज, इससे हम सॉस तैयार करेंगे, बहुत ही इंस्टेंट सॉस तैयार करेंगे। थोड़ा सा हम केचप डाल देंगे एक टेबल स्पून के करीब, या फिर जितनी हमें ज़रूरत होगी, जितना हमें नाश्ता तैयार करना है उसी के हिसाब से हम सॉस को तैयार कर लेंगे। तो बस दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेना है अच्छे से और हमारा सॉस जो है वो तैयार हो जाएगा। तो इसे हमने तैयार कर लिया है और कुछ और भी प्रिपरेशन हमें करनी थी जो मैंने करके रखा है। तो थोड़ा सा मैदा में मैंने, आप देख सकते हैं, बहुत ही गाढ़ा सा स्लरी बना कर रखा है। थोड़ा सा मैदा लिया है, थोड़ा पानी, दोनों को घोल करके गाढ़ा सा घोल तैयार कर लिया है। और ये जो साइड बचे हैं इसको हमें ब्रेड क्रम्ब बना लेना है क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे मैंने ग्राइंडिंग जार में डाल करके इसे दरदरा सा ग्राइंड कर लिया है।
तो इसे भी हम साइड में रखते हैं। और अब मैंने लिया है दो अंडे। हमें जितनी ज़रूरत होगी अंडों की, जितना हमें नाश्ता बनाना है उसके हिसाब से हम अंडे ले लेंगे। थोड़ा सा नमक डाल करके इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बीट कर लेंगे। तो ये भी तैयार हो चुका है, तो हम इसे भी साइड में रखते हैं। और यहाँ पे हमारा स्टफिंग जो है वो भी बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो अब हम चलते हैं, असेंबल करते हैं सभी चीज़ों को। सबसे पहले मैंने सॉस लिया है, सेंटर में हम सॉस को लगा देंगे और फिर हम अपना स्टफिंग जो है वो भरेंगे। तो इसे हमने डाल देना है बिल्कुल सेंटर में। किनारों को हमने छोड़ देना है क्योंकि किनारों को हमने सील करना है। तो बस स्टफिंग को हम अपने हिसाब से भर लेंगे और ऊपर से थोड़ा सा हम और सॉस डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा क्रीमी टेक्सचर आता है। अब जो हमने मैदा की स्लरी तैयार करके रखी थी इसे भी हम चारों तरफ साइडों में लगा देंगे क्योंकि हमें इसे सील करना है, नहीं तो फ्राई करते समय ये खुल भी सकता है। तो अब हम दूसरा पीस रख देंगे इसके ऊपर और अच्छे से इसे दबाते हुए सील कर देंगे चारों तरफ से। आपको अगर मेरे बनाने का तरीका अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। तो ऐसे ही हम सभी पॉकेट्स को तैयार कर लेंगे। तो एक और को हम फिल कर लेते हैं सेम मेथड से। इस पॉइंट पे आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, यानी सभी पॉकेट्स को रेडी कीजिए, एयर टाइट कंटेनर में रखिए और फिर आप उसे डीप फ्रीज़र में रख दीजिए। एक हफ्ते तक ये ख़राब नहीं होगा। और अगर आपको जब भी ज़रूरत हो डीप फ्रीज़र से निकालिए और आप इसे अंडे में डीप कीजिए और फिर ब्रेड क्रम में कोट करके फ्राई कर लीजिए। तो एक हफ्ते तक ये आराम से चलेगा। तो मैंने कुछ bread pockets तैयार कर लिए हैं और अब हम इसे फ्राई करेंगे। बहुत ही एहतियात से हम इसमें डिप करेंगे क्योंकि ब्रेड जो है बहुत ही सॉफ्ट है। तो दोनों हाथ का इस्तेमाल करेंगे और बहुत ही एहतियात से पहले अंडे में डिप करेंगे और फिर हम इसे अच्छे से ब्रेड क्रम में लपेट देंगे। तो ऐसे ही हम बाकी सबको तैयार कर लेंगे, जितना हमें ज़रूरत है हम उतना बना लेंगे। अगर अंडा कम पड़ रहा है तो और भी अंडा ले लेंगे। तो बस यहाँ पे हमारा जो bread pockets है वो तैयार है। अब हम इसे फ्राई करने लगे हैं। तो हमें इसे शैलो फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करना है। तो मीडियम हीट पे हमने तेल को गरम कर लिया है और मीडियम हीट पर ही हमें इसे पकाना है। अगर ज़्यादा हाई कर देंगे तो ये जल्दी से जल जाएगा और अंदर तक नहीं पकेगा, और लो कर देंगे तो बहुत ही ज़्यादा तेल पी लेगा। तो हमें मीडियम हीट पर ही इसे फ्राई करना होगा। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है इसमें। तो ऐसा कलर आ जाए तो हमें इसे बाहर निकाल लेना है।
तो मैंने दूसरे पॉकेट को भी डाल दिया है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो यकीन जानिए आप तो खुश होंगे ही, आपके बच्चे भी खुश हो जाएंगे। अगर आपने इसे किसी मेहमान को बना कर दिया है वो तो डबल खुश हो जाएंगे। इसको खाने के बाद किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बस चाय के साथ आप इसे सर्व कीजिए और टेस्टी सा नाश्ता का मज़ा लीजिए। तो ऐसे ही मैंने सभी को फ्राई कर लिया है। तो आप देख सकते हैं ये ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हुआ है। तो मैं इसे कट करके दिखाती हूँ आपको। तो बहुत ही लजीज बन के तैयार हुआ। आप देख सकते हैं इसके अंदर से कितना क्रीमी सा स्टफिंग है इसका। बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार हुआ था। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा। इसमें आपको कहीं से भी पता नहीं लगेगा कि आपने इसमें सोयाबीन को, उम, स्टफ़ किया है। आपको लगेगा कि आप चिकन खा रहे हैं, वैसा आपको फील आएगा। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और रेसिपी को ट्राई करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।